हेलो दोस्तों, मेरे चैनल Kaushik pedia में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरे पास बहुत लोगों के सवाल आए थे कि आप पेपर इंग्लिश में क्यों नहीं डालते, तो मैंने ये पेपर आपके लिए इंग्लिश में सॉल्यूशन करके डाला है। बोथ लैंग्वेज ऐड करिए, हिंदी और इंग्लिश। तो आप पेपर को जरूर देखिए, CPE का, जिसका आपका कल एग्जाम है, और 2017 का पेपर लिया क्योंकि मैंने 16 का आपको करवा दिया है, तो इसमें से भी इंपॉर्टेंट बहुत क्वेश्चन आ सकते हैं। ये 2017 का, ये देखो 17 लिखा हुआ है इस पर, ये सारे आपके क्वेश्चन हैं हिंदी इंग्लिश में। तो हम सीधा डिस्कस करते हैं क्वेश्चन पे। देखो सबसे पहले इसमें क्वेश्चन पूछा है कि what are the components of curriculum development, explain various approaches of curriculum development. पहले आपको कंपोनेंट्स बताने हैं इसमें, फिर आपको अप्रोचेस बताने हैं, क्योंकि पाँच पाँच मार्क्स में पूछा है, ऐसे बताना है आपको। सीधा हम आंसर पे आते हैं अपने। ये देखो 2016 मैंने लिख दिया, मैंने 17 का पेपर है वैसे, ये यहाँ पर मैं ठीक कर देता हूँ अभी, ये 2017 का पेपर है। तो देखो क्वेश्चन पहले क्या लिखा था, सबसे पहले कंपोनेंट्स बताने हैं आपको। कंपोनेंट्स क्या क्या होते हैं, पाँच नंबर में पूछा आपकी बुक में चार ही कंपोनेंट्स लिखे हैं, तो पाँच एक ऐड कर सकते हो आप। शिक्षण के उद्देश्य जिसे बोलते हैं ऑब्जेक्टिव ऑफ टीचिंग, पाठ्यसूची विकसित करना, डेवलप कंटेंट कोर्स डेवलप करना, लर्निंग एक्सपीरियंस देना बच्चों को, फिर एवोल्यूशन करना। तो ये चार आपके मेन पॉइंट है। फिर आप डाल सकते हो सब्जेक्ट डेवलप करना, ये भी डाल सकते हो। फिर पाठ्यक्रम निर्माण के उपागम क्या है, मतलब आप क्या क्या अप्रोचेस इसमें यूज कर सकते हो, ये भी फाइव मार्क्स का आपका पूछा हुआ है। तो आपकी बुक में तीन ही अप्रोचेस दे रखे हैं, तो आपको दो और कैसे ऐड करने हैं मैं बताता हूँ कि देखो सबसे पहले बाल केंद्रित हुआ जिसे हम चाइल्ड सेंटर अप्रोच कैसे कहते हैं, विषय केंद्रित जिसको हम सब्जेक्ट सेंटर कहते हैं, जीवन केंद्रित जिसको लाइफ सेंटर कहते हैं, और समस्या समात्मक केंद्रित भी आप जा सकते हो प्रॉब्लम सेंटर, और ह्यूमनिस्टिक अप्रोचेस भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। ये पांच आपको उपावन ऐड करने हैं अगर फाइव मार्क्स में पूछा, क्योंकि तीन को आप एक्सप्लेन करोगे तो थ्री मार्क्स ही मिलेंगे आपको। फर्स्ट क्वेश्चन का आपका अथवा पूछा है कि एनसीएफ 2005 के अकॉर्डिंग असेसमेंट एवोल्यूशन क्या है। फाइव मार्क्स में आपका असेसमेंट एवोल्यूशन पूछा है कि कैसे होना चाहिए बच्चों के अंदर असेसमेंट और एवोल्यूशन। तो इसमें पॉइंट है आपका सबसे पहले बैलेंस इन क्वेश्चन पेपर, मतलब हाई होनी चाहिए कि ना तो ज़्यादा मुश्किल पेपर होना चाहिए ना तो आसान, एक एवरेज देना चाहिए। ओपन बुक एग्जामिनेशन को स्टार्ट कर देना चाहिए हर स्तर पर कि बच्चों को घर पे ही ओपन बुक एग्जाम के द्वारा पेपर दे सके। तीसरा है कि प्रोजेक्ट और लैब का एवोल्यूशन रिलायबल एंड एक्यूरेट हो, मतलब जब भी हम प्रयोगशाला और प्रयोग करवा रहे बच्चों तो वो विश्वसनीय और सही हो। चौथा है कि क्लासरूम एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना स्पर्धा प्राप्त करने के, मतलब कुछ लोग बच्चे ऐसे होते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा उच्च स्तर पाने के लिए ना वो क्लासरूम एनवायरनमेंट को ख़राब कर देते हैं, तो हमें क्लासरूम एनवायरनमेंट मेन जरूरी है एवोल्यूशन के लिए। पांचवा है कि student should be encourage to the their own assessment, हमें बच्चों को बोलना चाहिए कि वो अपना असेसमेंट खुद स्वयं करें।
छठा है आपका कि some reliable and different tools of assessment should be developed मतलब कि असेसमेंट के लिए ऐसे रिलायबल टूल्स यूज़ करने चाहिए डेवलप करने चाहिए हमें और इफ़ेक्टिव होने चाहिए वो, कि हम बच्चों का एवलेशन अच्छे से कर सकें। तो ये आपका छठा पॉइंट हो गया। तो इसमें पाँच मार्क्स का है तो मैंने छः पॉइंट आपको एक्सप्लेन कर दिया कि एनसीएफ ने असेसमेंट और एवलेशन के लिए क्या क्या पॉइंट दिए तो, तो ये आपको पॉइंट छः लिखने हैं इसमें। फिर उन्होंने स्कूल एंड एनवायरनमेंट के बारे में क्या कहा एनसीएफ ने तो इसमें लिखोगे this school provide a vibrant vibrant environment where student and teacher interact with the same self and the infrastructure of the school. मतलब जो स्कूल अवसंरचना प्रदान करते हैं, टीचर और जो अध्यापक बच्चों में संबंध होता है और उनकी अवसंरचना को देखा जाता है कि कैसा है। In school school do not study only sitting in the classroom, बल्कि एक बस ये पढ़ने का स्कूल ही नहीं है, यहाँ पर हम प्रयोग करके सीखते हैं, यहाँ पर लाइब्रेरी होती है, लाइब्रेरी में जाकर हम बहुत चीज़ें सीखते हैं। तो ये ऐसा स्कूल होना चाहिए। इसमें क्लासरूम क्लासरूम और एनवायरनमेंट कैसा होना चाहिए। सबसे पहले स्कूल का एनवायरनमेंट के लिए एक जगह का मानक कैसा है कि एक जगह अच्छी से होनी चाहिए जिसमें बच्चे जितने हैं छात्र वहाँ पर बैठ सके। बिल्डिंग भवन का निर्माण अच्छे से होना चाहिए, फर्नीचर की सुविधा ठीक होनी चाहिए, इक्वायरमेंट जो साज सज्जा मतलब दिखावट, जो दिखावट में बहुत अच्छा दिखना चाहिए, और जो वहाँ का टाइम टेबल है ये। तो इस तरीके से हम वहाँ पर स्कूल का, इस क्लासरूम का एनवायरनमेंट बना सकते हैं, ये सब चीज़ें करके वहाँ। फिर सेकंड क्वेश्चन आपका पूछा है कि फीचर ऑफ एक्सपेरिमेंटल मेथड। मैं आपको एक बार इंग्लिश में पढ़ के पढ़ के दिखा देता हूँ कि सेकंड क्वेश्चन में पूछा क्या है इन्होंने। देखो सेकंड क्वेश्चन में पूछा है कि प्रयोगात्मक पद्धति की क्या विशेषता है, what are the feature of experimental experimentation method, explain the process of experimental mentation method. मतलब प्रयोगात्मक पद्धति इसकी विशेषता बतानी है और इसकी प्रक्रिया बतानी है। तो हम सीधा क्वेश्चन पे आते हैं अपने। तो ये आपका क्वेश्चन आ गया फीचर ऑफ एक्सपेरिमेंटेशन मेथड। देखो क्या क्या फीचर हो सकते हैं। सक्रिय अवशेषण, एक्टिव इन्वॉल्वमेंट होता है इसमें बच्चों का, टीचर एज अ फैसिलिटेटर का काम करता है, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च बेस्ड इसमें मेथड यूज किए जाते हैं, अध्यापक द्वारा प्रारंभिक तैयारी की जाती है, मगर इसमें बच्चे इन्वॉल्व होते हैं उसके बाद अच्छे से, ग्रुप वर्क के द्वारा इसमें सीखते हैं, फर्स्ट हैंड लर्निंग की बात भी इसी में की जाती है। और अब प्रोसेस की बात करो तो प्रोसेस देखो बुक में ऐसा दे रखा है कि सबसे पहले स्टेटमेंट लिया जाता है, इसमें फाइव मार्क्स का देखो पोर्शन है, फाइव मार्क्स का आपको फीचर पूछे हैं, फाइव मार्क्स में आपका प्रोसेस पूछा है। तो सबसे पहले स्टेटमेंट जिसे वक्तव्य कहते हैं, फिर उसके बाद हाइपोथेसिस, तीसरे में आपका डाटा कलेक्शन आएगा, चौथे में न्याय विश्लेषण जिसे डाटा एनालाइज कहते हैं, फाइंडिंग एंड रिपोर्ट। तो ये आपके पांच प्रोसेस चलेंगे, पांच पॉइंट इसको मिल जाएंगे आपको। इसको एक्सप्लेन करना है। सबसे पहले स्टेटमेंट लिखी जाती है, हाइपोथेसिस परिकल्पना की जाती है कि क्या क्या हम एक्सपेरिमेंट के थ्रू हम ज्ञान कर सकते हैं, फिर डाटा उससे जो ज्ञान मिला उसको कलेक्शन करेंगे, फिर उन डाटा को एनालाइज करेंगे कि क्या क्या, फिर एनालाइज करने के बाद वो हमारे पास फाइंडिंग एंड रिपोर्ट आएगा कि हमारा ये सही हुआ है नहीं हुआ एक्सपेरिमेंटेशन मेथड। तो ये आपको इस तरीके से इसमें प्रोसेस लिखने हैं। फिर इसके अथवा में पूछा है कि R T two thousand कि चैलेंजेस एंड इम्प्लीमेशन क्रियान्वयन करने में चुनौतियाँ। मतलब कि इसके जो इम्प्लीमेशन कर रहे हैं तो उसमें क्या क्या हमें चुनौती आई चैलेंजेस आई, वो बताने हैं। तो देखो मैंने इंग्लिश में लिखा हुआ है, क्योंकि आप इंग्लिश वाले बच्चों आपको बहुत दिक्कत हो रही थी, इसलिए ये भी फाइव मार्क्स में है। इसको हिंदी में बच्चे तो कन्वर्ट कर सकते हैं आराम से। आउट ऑफ़ स्कूल चिल्ड्रन मतलब स्कूल से बच्चे बाहर है तो उनको कैसे स्कूल तक लाया जाए, ये पहली चुनौती थी। लेक ऑफ़ कोऑर्डिनेशन इम्प्लीमेंटेशन जो बहुत बड़ी बड़ी एजेंसी आया उसमें उत्तरदायित्व मतलब कोऑर्डिनेशन की कमी है, इस कारण भी नहीं हो पाता ये। वेरियस काइंड ऑफ़ स्कूल इतने सारे स्कूल है, कैसे बच्चों को स्कूल में दाखिला दिलाया जाए, इस पर डिफरेंट स्कूल हो गए डिफरेंट ये यहाँ पर आपका डिफरेंट स्कूल हो गया और डिफरेंट लैंग्वेज हो गया आपका। देखो डिफरेंट बहुत सारे स्कूल हैं, ये आपका पॉइंट दो बार लिखा गया है इसमें कि डिफरेंट स्कूल एंड वेरियस तो इसके बाद आप ये वाला पॉइंट काट दो, ये डबल लिख गया है। डिफरेंट आपका इसमें स्कूल आ जाएगा और डिफरेंट लैंग्वेज है, बच्चों की इतनी सारी भाषा है तो कैसे उनको बताया जाए कि क्या क्या चीज़ है। इम्बैलेंस ऑफ़ रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये चुनौती थी कि उनके जो उत्तरदायित्व थे वो इम्बैलेंस थे, वो सही से असमानता ही थी उनके उत्तरदायित्व में। तो ये हमारी चुनौतियाँ थी क्या आरटीई की, किसके कारण, जो चैलेंजेस आए हैं हमारे इम्प्लीमेशन करने में। फिर इसके रेमेडियल स्टेप, ये भी फाइव मार्क्स में आपका पूछा हुआ है तो आपके फाइव पॉइंट जरूरी है इसमें कि क्या क्या हम इन चुनौतियों को सामना करने के लिए रेमेडियल स्टेप स्टेप हमने अपनाया। तो सबसे पहले कोऑर्डिनेशन अमोंग डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन, जो बहुत सारी संस्थाएँ हैं उनके उनका कोऑर्डिनेशन करना, मतलब साथ में साझेदारी करना या विभिन्न संगठनों के बीच तालमेल बनाना, ये आपका पहला पॉइंट है। दूसरा developing set of model rules, मतलब आदर्श नियम स्थापित करके। Improving infrastructure of government school, मतलब सरकारी स्कूल में अवसंरचना में सुधार करके आप इनको कर सकते हो। फिर strengthening the education department, education department है उसको शक्तिशाली बनाकर हम इसमें सुधार कर सकते हैं। शेयरिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटी, उत्तरदायित्व की साझेदारी करके, ये हम इस ये पांचों स्टेप अपना के हम इन चैलेंजेस को रेमेडियल स्टेप के द्वारा सोल्व कर सकते हैं। फिर तीसरा क्वेश्चन है आपका, construct approach is better than traditional approach teaching learning process, मतलब कि कैसे परंपरागत रचनात्मक अधिगम से बेहतर है। मतलब इसमें रचनात्मक अधिगम को बताना है कि कैसे परंपरागत से वो बेहतर है, मतलब इसमें रचनात्मक की जो कंस्ट्रक्टिविवाद है उसका वर्णन करना है आपको। तो इसमें क्या क्या पॉइंट लिखोगे, देखो कैसे ये बेहतर है उससे, परंपरागत से, जिसे बोलते हैं ट्रेडिशनल से कैसे बेटर है। देखो इसमें बच्चा स्टूडेंट थिंक क्रिएट नॉलेज, ये स्वयं ज्ञान की रचना करते हैं किसमें, कंस्ट्रक्टिवाद जो हम बोलते हैं रचनात्मक अधिगम। इसमें टीचर फैसिलिटेटर का काम करता है और बच्चे करके सीखते हैं। इसमें problem fails and expect the solve the them there, इसमें हम बच्चों के सामने समस्या रखते हैं और उनसे कहते हैं कि उनका निदान वो खुद करे, मतलब सोल्व वो खुद करे। तीसरा पॉइंट। चौथा पॉइंट कहता है कि नॉलेज स्वयं का टिकाऊ होता है, मतलब बच्चे जो स्वयं नॉलेज ग्रहण करते हैं वो टिकाऊ होता है और परंपरागत में टिकाऊ नहीं होता क्योंकि वो बच्चा रटता है। पांचवा है कि लर्निंग मेनली थ्रू एक्सपीरियंस, मतलब जो बच्चे इसमें सीखते हैं वो एक्सपीरियंस के थ्रू सीखते हैं। चाइल्ड सेंटर करिकुलम की बात करता है ये, तो ये आपके बेटर हैं इससे परंपरागत, और इसमें उल्टा हो जाता है किसमें, परंपरागत में। और ये आपके विशेषता में भी आप लिख सकते हो कि कंस्ट्रक्टिविज्मवाद की ये सब विशेषता है कि इसमें बच्चा करके सीखता है, ज्ञान की रचना स्वयं करता है, टीचर फैसिलिटेटर का काम करता है, निदान भी खुद करते हैं। फिर आपका इसी में अथवा में पूछा है कि peer tutoring teach that the topic using peer tutoring, मतलब पीपर ट्यूटोरिंग जो हम पीयर ग्रुप मेथड की बात करते हैं कि कैसे सीखता है बच्चा, तो इसको आप कैसे टीच कर सकते हो। Peer tutoring in as a evidence based cooperative learning strategy that increase student engagement in the functional academic context. मतलब ये तीनों चीज में बच्चों की सहायता करती है, चाहे फंक्शनल हो, एकेडमिक हो, कंटेंट हो, तो इन चीज़ों में हम कैसे कर सकते हैं पीपर ट्यूटोरिंग। देखो टीच कैसे कर सकते हैं, स्टूडेंट एज अ ट्यूटर के रूप में, इंडिविजुअलाइज इंस्ट्रक्शन देके, tutor under the care of knowledgeable tutors, comfortable learning by the tutors, effective learning, इस सब के द्वारा हम टीच अच्छे से कर सकते हैं पीपर ट्यूटोरिंग मेथड यूज करके। फिर आपका क्वेश्चन फोर आता है। क्वेश्चन फोर में मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ कि पूछा क्या है क्वेश्चन फोर में। देखो इसमें पूछा है कि difference between measurement and evaluation, ये पूछा है आपका। फिर उसके बाद आप मूल्यांकन के सिद्धांतों और उद्देश्यों के अधिगम प्रक्रिया को बेहतर कैसे प्रयोग करोगे, ये पूछा है आपको। पहले इसमें आपको अंतर बताना है मूल्यांकन और अधिगम में। तो हम सी, सीधा देखते हैं कि क्या क्या डिफरेंस है मेजरमेंट एंड एवोल्यूशन में, जिसे बोलते हैं मूल्यांकन और आकलन में। देखो मेजरमेंट इज द क्वांटिटेटिव और evaluation is the qualitative well as a quantitative. Measurement is the very objective और इट इज सब्जेक्टिव की बात करता है। Measurement is a more formal and accurate, evaluation formal and informal both, it is less accurate होता है। फिर it is scientific in nature, ये होता है philosophy in nature. It is narrow, it is wide scope होता है इसका। It's provide numerical data, evaluating use numerical data and provide qualitative result की बात करता है। टेस्टिंग एंड ऑब्जर्वेशन की बात करता है हमारा मेजरमेंट, और इसमें हम करते हैं कि ऑब्जर्वेशन, इंटरव्यू एंड रिकॉर्ड्स के द्वारा हम सीखते हैं, इसके द्वारा ये टेस्टिंग करता है। तो ये हमारे पॉइंट है, एक बार आप सारे पॉइंट देख सकते हो, ये मैंने लिख लिए।
ये पॉइंट आप एक बार देख लीजिए सारे, ये आप ऐड कर सकते हो। अब लिखा how will use principle and purpose of evaluation, कैसे यूज करोगे आपको उद्देश्य और इसके सिद्धांतों को। फाइंड प्रॉब्लम के लिए, फाइंड सोल्यूशन के लिए, ग्रो नॉलेज के लिए, स्टूडेंट एवलेट, स्टूडेंट का मूल्यांकन करने के लिए, उसकी कमजोरियों का, उसका ताकत का पता लगाने के लिए और बेस्ट रिजल्ट प्रोवाइड करने के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं, उसके प्रिंसिपल एंड पर्पस का। अब आपका क्वेश्चन इसी के अथवा में पूछा है कि difference between achievement test and diagnostic test, तो इन दोनों में आपको डिफरेंस बताना है। ये आपको मैं लास्ट में प्रोवाइड करवा दूंगा कि इसमें क्या क्या है। वैसे सिंपल ही है कि diagnostic between achievement test, achievement है जिसमें उपलब्धियों का परीक्षण पता चलता है और डायग्नोस्टिक में उनका निदान किया जाता है। तो ये आपको मैं बता दूंगा। अब इसके अथवा में और पूछा गया how will use result in of intelligent test, aptitude test in ये ये चार नंबर का आपका पूछा है क्वेश्चन में, ये कि इसमें बताइए। और छः नंबर का, दस नंबर का क्वेश्चन है तो छः नंबर का आपको पूछा है कि intelligent test and aptitude test में teaching learning process in the classroom कैसे ये यूज होता है, how will use. तो देखो जो यूज इंटेलिजेंट टेस्ट है ये क्लासरूम एनवायरनमेंट बनाने में यूज होता है, बैलेंस डाइट के लिए, यूज मीडिया विजिट के लिए। और जो एटीट्यूड टेस्ट की बात करते हैं, choosing the means of livelihood की बात करता है, चूजिंग ऑफ सब्जेक्ट की बात करता है, determining liking and disliking for some phenomenas की बात करता है। ये आपके यूज हो गए इंटेलिजेंट टेस्ट के और एटीट्यूड टेस्ट के। फिर आपका क्वेश्चन फाइव है कि choose problem during S P, S C P के दौरान आपको एक प्रॉब्लम चूज करना है जो टू मार्क्स का है। जैसे हम problem in learn some topics, बच्चों को सीखने में कुछ कुछ टॉपिक को सीखने में दिक्कत आती है, तो ये how will solve through action research, हम इसको एक्शन रिसर्च के थ्रू कैसे सॉल्व कर सकते हैं ये आपको बताना है। तो आपको इसमें उसके स्टेप लिखने पड़ेंगे, जैसे प्रोसेस है identification of formulation of problem, background and need, identification research and question, collecting data, data analyse, reporting result and remedial action. तो इस तरीके से हम एक एक्शन रिसर्च का थ्रू सॉल्व करते हैं। फिर इसी में पूछा है कि write a report action research, मतलब आपको एक रिपोर्ट भी लिखना है। ये देखो दो नंबर में ये था, चार नंबर का आपका सॉल्व पूछा और चार नंबर में आपका रिपोर्ट लिखना है। तो रिपोर्ट लिखने का भी एक वो होता है स्टेप, तो ये आपको मैंने स्टेप बताए और कहीं भी नहीं मिलेगा इसका स्टेप। सबसे पहले इंट्रोडक्शन लिखा जाता है, बैकग्राउंड स्टडी लिखी जाती है, फॉर्मुलेटिंग ऑब्जेक्टिव, क्या क्या ऑब्जेक्टिव थे, सैम्पलिंग की जाती है, डाटा कलेक्शन किया, डाटा एनालाइज किया, रिजल्ट एंड फाइंडिंग, ये हमने तो उसमें पढ़ा ही था। उसके आगे डिस्कशन होता है, कंक्लूजन निकालते हैं, रेफरेंस देखते हैं, एपिडिसिस देखते हैं। तो ये आप इस तरीके से रिपोर्ट लिखा जाएगा। तो ये चार मार्क्स में आप इन सबको चार को डिफाइन, थोड़ा थोड़ा आपको दो दो लाइन में सबको डिफाइन करना है कि आपका ये चार मार्क्स पूरा मिल जाए। इसमें लिखने आपको पूरे हैं।
सिक्स क्वेश्चन में आपका पूछा है difference between curriculum and syllabus. देखो क्या क्या डिफरेंस है। जो करिकुलम बात करता है, देखो a set of courses, course works and their content offer and education students, curriculum में ये होता है। And descriptive list subject that are to taught in class, जो हमें पढ़ाना है वो सब हमें क्या बताता है, सिलेबस बताता है। Made at state district on institute level, मतलब ये बड़े बड़े जो लोग होते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, इंस्टीट्यूट लेवल पे बनाए जाते हैं। मेड बाय इंडिविजुअल टीचर, मतलब टीचर भी बना सकता है सिलेबस, इंडिविजुअल खुद भी बना सकता है। Can not be easily adjust, इनको हम एडजस्ट नहीं कर सकते करिकुलम को, बट सिलेबस को जल्दी से इजीली एडजस्ट किया जा सकता है। ये परसेप्टिव होता है, ये डिस्क्रिप्टिव होता है, हम बोलते हैं ये वर्णात्मक होता है, ये आदेशात्मक होता है जैसे बोलते हैं। Content a list subject to be covered, ये जो हम इस साइड की बात कर रहे हैं ये करिकुलम की बात कर रहे हैं। Content a list subject be covered, detail about assignments, assessment, सब चीज़ हमें करिकुलम बताता है। और content a list subject to be covered, details about assignment, ये, ये भी ऐसे ही बताता है। नो एक्सेस टू स्टूडेंट, और यहाँ पर एक्सेसिबल टू स्टूडेंट करता है। तो ये आपके करिकुलम और इसमें ये आप देख सकते हो, ये आप डिफरेंस हो गए। अब आपका इसमें यही पूछा है छठे क्वेश्चन में। सातवें क्वेश्चन में आते हैं कि how would utilise principle and maxim of teaching learning in classroom. देखो टीचिंग प्रिंसिपल इसमें बताना है कि principle of activity, principle of motivation, principle of cooperation, principle of creativity and individual, individual difference की बात करता है। तो इसको आप कैसे यूटिलाइज करोगे, कैसे उपयोग करोगे। देखो हम बच्चों को एक्टिविटी कराते समय इस प्रिंसिपल का यूज़ कर सकते हैं, बच्चों को जब मोटिवेशन देना हो तब इस प्रिंसिपल का यूज़ कर सकते हैं, कोऑपरेशन के लिए बच्चों को क्रिएटिविटी सिखाना तब इन प्रिंसिपल का हम उपयोग कर सकते हैं। अब मैक्सिम का उपयोग कैसे कर सकते हो, जैसे बच्चों को शुरू में मूर्त से अमूर्त सिखाया जाता है, concrete to abstract, general to specific, known to unknown, simple to complex, तो इसके द्वारा हम सिखा सकते हैं बच्चों को। और इसको यूटिलाइज कैसे करेंगे, देखो यूटिलाइज करने के लिए मैक्सिम कंक्रीट टू अब्स्ट्रैक्ट, सबसे पहले हम बच्चों को बताएँगे मूर्त से अमूर्त की बात, सामान्य से जटिल की बात, ज्ञात से अज्ञात की बात, सिंपल टू कम्प्लेक्स, तो ये सरल से जटिल की ओर हम इसमें करते हैं। तो इसको आपको कैसे उपयोग करते हो, जैसे कि हमने इसमें बताया general to specific, general to specific में हम जैसे कि पहले बच्चों के सामने उदाहरण पेश करते हैं, फिर उसके बाद उसको डिफाइन करते हैं। फिर आपका क्वेश्चन एट में पूछा है write a short note on field visit. Field visit में आपको एक नोट लिखना है, ये फाइव मार्क्स का है आपका।
फाइव मार्क्स का। तो इसमें बताना है कि क्या है field visit. A field trip is a visit to areas outside of the normal classroom where children can try new things. मतलब ये एक जो नॉर्मल क्लासरूम से बाहर होता है और इसमें बच्चा can be try new things सीखता है, हैव डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स लेता है and learn values valuable life lesson. तो ये होता है कि फील्ड विजिट। ये सबसे अच्छा मैंने डेफिनेशन निकाली है और इसको ऐड किया, तो इसको आप पढ़ लेना एक बार। फिर इसी के अथवा में पूछा कि write a short note in interdisciplinary approach, जो अंत विषयक अपागन कहते हैं, तो इसके बारे में आपको लिखना है। ये भी मैंने बहुत अच्छे से फाइंड करा है कि हम क्या क्या लिख सकते हैं इसमें।
Bye bye.
देखो, an important way to make the curriculum more meaningful and more accessible to student, interdisciplinary teaching in which related subject can be combined with the some homogeneous subject. मतलब कि ये ऐसा है, मीनिंगफुल होता है जिसके द्वारा हम टीचर में संबंध बनाते हैं और जो अंत विषय टीचिंग है इनमें related subject to can combine, मतलब दूसरे विषयों के साथ इसको कंबाइन करते हैं, जैसे होमोजेनियस होता है इसमें अलग अलग विषय सम्मिलित होते हैं। Subject this type of inter interdisciplinary teaching reduce the number of subject, मतलब ये बहुत सारे जब सब्जेक्ट होते हैं उनको कम करने में सहायक होती है। And school and allow to related content of each arrange the more naturally. तो इस तरीके से आप इसका आंसर लिख सकते हो। तो ये इंटरडिसिप्लिनरी हो गया। अब हम नौवें क्वेश्चन में आते हैं, पूछे how will use anecdotal record of children having psychologic problem. जो मनोवैज्ञानिक वाले बच्चे होते हैं जिसमें प्रॉब्लम आती है उनका एनेक्डोटल रिकॉर्ड आप कैसे यूज कर सकते हो इन क्लासरूम में। देखो, facilitate the planning of learning experience के लिए हम इसका यूज कर सकते हैं। Sharing student state of performance के लिए नो स्पेशल ट्रेनिंग रिक्वायर्ड होती है इसमें, इसके लिए उपयोग कर सकते हैं। मॉडिफाइंग द करिकुलम के लिए इसका उपयोग किया जाता है। फाइंड प्रॉब्लम एंड सोल्यूशन के लिए और प्रूफ बिहेवियर के लिए इसका उपयोग किया जाता है। फिर आपका दसवां क्वेश्चन लास्ट आता है कि step in involve of action research in conduct in school, मतलब क्या क्या स्टेप इन्वॉल्व होते हैं एक्शन रिसर्च करने में। तो देखो दो क्वेश्चन आ गए आपके इसी में, एक फाइव मार्क्स का एक टेन मार्क्स। सबसे पहले शीर्षक टाइटल, टाइटल लिखते हैं, पृष्ठभूमि, बैकग्राउंड एंड नीड्स, ऑब्जेक्टिव, परिकल्पना हेतु, जो उसमें आपको बताया ना वो प्रोसेस होता है। या आप स्टेप की बात कर रहे हैं तो स्टेप अलग है, ये आप याद कर लेना, ये स्टेप है। परिसीमन जिसे डेलिमिनेशन कहते हैं, फिर डेफिनेशन ऑफ वर्ड, प्रोड्यूसर जो कार्यविधि होता है, डाटा एकत्रित व व्याख्या, डाटा कलेक्शन, निष्कर्ष एवं सुझाव, कंक्लूजन सब्जेक्ट। तो ये नौ पॉइंट है आपको जो स्टेप में लिखने हैं। देखो स्टेप अलग है और आपने प्रोसेस देखा, प्रोसेस वो भी अलग है।
आप चेक भी कर सकते हो। फिर अथवा में पूछा है स्प्रियल रूट हो प्रॉब्लम सोल्विंग, जो स्पाइरल होता है, जो चक, चक्रीय एक्शन रिसर्च कैसे किया जाता है वो पूछा है। देखो समस्या समाधान का स्पाइरल रास्ता बोलते हैं इसे। ये हिंदी में पहले आपको कुछ बता देता हूँ, लिखा हुआ है कि शोधकर्ता स्पाइरल चक्रीय तरीके से समस्या समाधान के लिए बढ़ते हैं, उनकी विभिन्न प्रक्रियाएं होती है तथा प्रत्येक परिकल्पना के लिए क्रिया होती है। मतलब उनके सम, पहले आप प्रॉब्लम सॉल्विंग के थ्रू बढ़े, फिर उनके इतने सारे हाइपोथेसिस होते हैं कि क्या उनका नतीजा निकल सकता है इसके द्वारा, तथा प्रत्येक क्रिया के परिणाम का पर्यवेक्षण किया जाता है, मतलब टेस्ट किया जाता है, और अंत में यह प्रक्रिया का सम, समाधान हो जाता है। इंग्लिश में आपको इस तरीके से बताना बताना है कि सबसे पहले आपने क्या किया, प्लानिंग एक्शन करते हैं, टेकिंग एक्शन लेते हैं, एवल्यूटिंग करते हैं, फिर डायग्नोसिस कहते हैं। फिर आप करोगे प्लानिंग करोगे action, taking action, evaluating and diagnostic, चौथे में डायग्नोस्टिक आ गया। और हिंदी वालों के लिए आप ऐसे बना सकते हो कि सबसे पहले आपने क्या किया, योजना किया, क्रिया किया, कि मैं बता देता हूँ, योजना पहले आता है, फिर क्रिया आता है, पर्यवेक्षण आ गया, फिर परिवर्तित करना, फिर वही आपका प्रोसेस चलता है चलता है चलता है, ये चार बार आपका प्रोसेस चलेगा, लास्ट में आपको डायग्नोस मिल जाएगा, मतलब समस्या का हल मिल जाएगा। इसी तरीके से आपका इसमें भी है कि सबसे पहले आपका, आपका होगा planning action, taking action, evaluating action, diagnosis. तो इस तरीके से आप चक्रीय विधि लिख सकते हो। तो ये आपका पेपर खत्म होता है। मैंने आपको एक क्वेश्चन नहीं कराया जो एवल्यूशन असेसमेंट में डिफरेंस था, शायद वो एनेक्डोटल और उसमें था ना, तो वो मैं आपको क्वेश्चन बाद में भेज दूंगा। ये पेपर आपका खत्म होता है जो सत्रह का। तो आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले।